नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Vipul Kaushik और मैं आपका स्वागत करता हूं आप ही के अपने YouTube channel stock market today में। आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसे शेयर के बारे में डिस्कस करने जा रहा हूं जिसे आप आने वाले 10 सालों तक अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं और ये स्टॉक बहुत सारे रिसर्च हाउसेज की भी पसंद बना हुआ है। हमें हमारे पोर्टफोलियो को मिक्स बनाना चाहिए जिसमें कुछ stocks Long Term के लिए भी होने बहुत जरूरी हैं, जो आपको कंपाउंडिंग रिटर्न्स देते रहेंगे और आपके फंड्स को अच्छे कैगर की रिटर्न से ग्रो कराने में आपकी हेल्प करेंगे। चलिए देखते हैं कि इस वीडियो में आपके लिए मैं कौन सा मल्टी बैगर शेयर लेके आया हूं। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि मेरे एफर्ट आपको पसंद आते हैं, ये कंटेंट आपको पसंद आता है, मेरी मेहनत आपको पसंद आती है, तो प्लीज मोटिवेट करने के लिए लाइक को जरूर प्रेस कीजिए, सब्सक्राइब करके रखिए चैनल को ताकि सभी अपडेट्स आपको टाइम पे मिलते रहें। और हाँ, रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए जिसका लिंक वीडियो के नीचे दिया हुआ है। और अगर आप चाहते हैं कि इंडिया के बेस्ट डिस्काउंट ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट खोल लिया जाए जिसमें Zerodha, Angel Broking, Paytm Money, StoxKart, Upstox और भी बहुत सारे लिंक्स मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी हैं, तो जहां आप चाहते हैं अपना फ्री डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट खोल सकते हैं और आज ही अपने ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट की शुरुआत को कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने इस वीडियो में एक नो ब्रेनर स्टॉक को ऐड किया है। जी हाँ, नो ब्रेनर मतलब जिसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। क्या ऐसा पॉसिबल है? क्या ऐसा रियली पॉसिबल है कि stock market में हमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है? जी हाँ, ऐसा पॉसिबल है। मैं भी इस वीडियो के अंदर में आपके साथ बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी शेयर करने वाला हूँ जो आपने अपनी लाइफ में कभी दिमाग नहीं लगाया होगा, कभी दिमाग लगाने की जरूरत भी महसूस नहीं की होगी ऐसे शेयर्स को लेने के लिए। और ऐसी ही कैटेगरी में एक ऐसे शेयर को आज चूज किया है मैंने जो आने वाले पांच से दस साल में मल्टी बैगर बन सकता है और उसकी वजह क्या है वो इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स जो नो ब्रेनर स्टॉक है, जैसे Hindustan Lever, Nestle, TCS, Asian Paints. दोस्तों, ये नो ब्रेनर क्यों रहे हैं? जब भी आप इन stocks को खरीदने जाते हैं, आज तक आपने खरीदा है तो आपको मालूम है टीसीएस दिग्गज कंपनी है, नेस्ले दिग्गज कंपनी है, हिंदुस्तान लीवर दिग्गज है, एशियन पेंट्स की तो बात ही नहीं। तो कहने का मतलब है कि ऐसे stocks के लिए आप कभी इनकी बैलेंस शीट्स को स्टडी नहीं करते, आपको मालूम है ये रिटेल से जुड़े हुए हैं, ये आपकी लाइफ से जुड़े हुए हैं, ये stocks हमेशा चलते ही रहेंगे और इनमें आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता। तो ऐसे stocks को जो मार्केट के जानकार लोग हैं वो इनको कहते हैं नो ब्रेनर स्टॉक, ज़्यादा दिमाग नहीं लगानी है, ठीक है। ऐसे stocks में फ्यूचर बहुत क्लियर होता है, इन्हें एनालाइज करने में ज़्यादा दिमाग लगाने की बिल्कुल जरूरत नहीं होती। ये stocks Long Term की अच्छे रिटर्न्स देते ही देते हैं, इसीलिए इनको कहा जाता है नो ब्रेनर। क्या जैसी कंपनीज को नो ब्रेनर कहने के पीछे जो वजह होती है उसके पीछे बहुत ही क्लियर कट रीजंस है मेरे, मैं आपके सामने रख रहा हूँ। सबसे बड़ी बात है कि इनके फाइनेंशियल्स बड़े साउंड होते हैं, इनकी हिस्ट्री बहुत लॉन्ग होती है, मतलब कई सालों से बाजार में प्रिवेल कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल ब्रिटानिया, नेस्ले कई सालों से, चालीस चालीस साल से, पचास पचास, सौ सौ साल से लीगेसी इन कंपनीज की, तो यहाँ पे दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। वेल एस्टेब्लिश्ड है, मतलब जब इतनी पुरानी कंपनीज हो गई तो एस्टेब्लिश आपके सामने हुई है और आपके सामने उनकी ग्रोथ भी आपको दिख रही है। कंसिस्टेंट कैगर रिटर्न्स देते हैं, कंपाउंडिंग एवरेज ग्रोथ रिटर्न देते हैं सत्रह से अठारह परसेंट के आसपास में। और मानिए सत्रह से अठारह परसेंट की अगर आप कैगर निकाल पाते हैं तो बिलीव मी आपको करोड़पति बनने से कोई रोक नहीं सकता। राकेश झुनझुनवाला सत्रह से अठारह परसेंट रिटर्न पसंद करते हैं, वॉरेन बफे बीस से बाईस पसंद करते हैं। तो Long Term के लिए अगर आपको जाना है और अगर अपने पैसे को ग्रो कराना है तो आपके लिए सत्रह से अठारह कैगर बहुत ही बहुत शानदार होती है, ऐसे ज्यादा लालच करने की जरूरत नहीं है। ऐसी कंपनीज में डिफॉल्ट की प्रोबेबिलिटी या तो जीरो होती है, बहुत ही बहुत लो होती है। इनके जो प्रोडक्ट्स और सर्विसेज होते हैं वो रिटेल से जुड़े हुए होते हैं। आप किसी भी ऐसी मल्टी बैगर कंपनीज के बारे में बात कीजिए जो आपसे मुझसे जुड़ी हुई मिलने ही वाली है। इनका होराइजन बहुत लॉन्ग टर्म होता है, दूर की देख के सोचते हैं, इनको मालूम होता है कि आने वाली जनरेशन को क्या चाहिए, आने वाले लोगों को क्या चाहिए, क्या डिमांड हो सकती है। इन सब चीज़ों का एनालिसिस करने के बाद ही अपने प्रोडक्ट सर्विसेज को ये कंपनीज लॉन्च करती हैं। इसीलिए ये लॉन्ग टर्म के लिए नो ब्रेनर तो बन ही जाती है और मल्टी बैगर बन जाती हैं। चलिए कुछ ऐसे नो ब्रेनर stocks की रिटर्न्स देखते हैं पिछले पास्ट में क्या रही, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए कि हाँ जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाला हूँ वाकई शानदार है। दोस्तों बहुत से लोग इस वीडियो को स्किप करेंगे, आगे भगाएंगे और स्टॉक का नाम आपके सामने कमेंट सेक्शन में रिवील कर देंगे। उन लोगों के लिए स्पेशल थैंक यू है कि आपने स्टॉक का नाम पहले बता दिया। बट मेरी उन लोगों से रिक्वेस्ट है, क्या जाके कमेंट सेक्शन में आप ये भी बताने वाले हैं कि पूरी वीडियो में क्या है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको कंटेंट पूरा चाहिए, अगर आपको जानना है कि ये नो ब्रेनर क्यों हो सकता है, मल्टी बैगर क्यों हो सकता है, इसके पीछे क्या वजह है गाइस, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखना बहुत जरूरी है। स्किप करने से कुछ नहीं मिलता, आधा अधूरा ज्ञान डेंजरस है, कोई मजे वाली बात नहीं है। आयशर मोटर्स 41,293% की रिटर्न्स दिए इसने पास में। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज टीसीएस जिसने 2780% की रिटर्न्स दिए लॉन्ग टर्म में। नेस्ले इंडिया छह सौ तिरसठ, सिक्स सिक्सटी थ्री परसेंट की रिटर्न्स। हिंदुस्तान लीवर 789% की रिटर्न्स। ये ह्यूज रिटर्न्स है गाइस। ये उन लोगों को रिटर्न्स मिलती हैं जो लॉन्ग टर्म के लिए stocks को रखते हैं। और अगर आप पोर्टफोलियो बनाना चाहते हैं तो आपके पास ऐसे stocks होने ही चाहिए जो लॉन्ग टर्म में आपको अच्छी खासी रिटर्न दें, आपके पोर्टफोलियो को संभाल लें, क्योंकि आप ट्रेडिंग तो कर ही रहे होंगे। ट्रेडिंग के साथ में अगर आप निवेश करने की मन बना लेंगे, निवेश करने की आदत डाल लेंगे, तो आपको बाजार में करोड़पति बनने से कोई रोक नहीं सकता है। चलिए ज्यादा टाइम नहीं लगाते हैं और आपके सामने रिवील करता हूं उस स्टॉक को जिसके बारे में पहले भी दो वीडियो बना चुका हूं। एक वीडियो मैं आपको बहुत साल पहले, कम से कम 2018 के आसपास से मैं आपको कह रहा था प्लीज ये स्टॉक ले लीजिए, साठ रुपए पे उस टाइम पे था, आज वो ढाई सौ रुपए के आसपास का स्टॉक चला गया, चार गुना वहां से हो चुका है और अभी भी मुझे लगता है बहुत ग्रो कर सकता है। एक रीसेंट वीडियो आपको मैंने इस लास्ट मंथ बना के दिया, उसके बाद वहां से वन सिक्सटी रुपीज के आसपास मैंने आपको स्टॉक दिया था। गाइस मुझे मालूम है जितने मेरे व्यूअर्स हैं अगर वो स्टॉक के बारे में पता कर चुके हैं तो प्लीज जाइए कमेंट सेक्शन में लिखिए किस स्टॉक के बारे में बात कर रहा हूँ। आपके कमेंट्स को पर्सनली लाइक करूंगा, पर्सनली पसंद करूंगा। And the no brainer stock is Tata Power. जी हाँ, Tata Power. रुकिए गाइस, सिर्फ नाम को जान लेने से, वीडियो को स्किप करने से कुछ नहीं होने वाला है। पहले इसको समझना पड़ेगा कि नो ब्रेनर क्यों है, इसमें अभी भी ग्रोथ की पोटेंशियल क्यों है। आपने देखा होगा स्टॉक बहुत भागा है, एक सौ साठ रुपए मैंने आपको लास्ट वीडियो बना के दी थी, वहां से वो दो सौ साठ रुपए हो गया। अब यहाँ से भी क्या मुझे लगता है कि वो और ऊपर जा सकता है। गाइस ये वीडियो पूरी मेरी मेहनत है, पूरा दिमाग इसमें लगा रहा हूँ, आपको एक अच्छी चीज निकाल के देने की कोशिश करता रहता हूँ, हमेशा से अच्छी चीजें आपके सामने लेके आया हूँ। तो इस वीडियो को एक लाइक तो बनता है, प्लीज अभी तक लाइक नहीं किया तो कंजूसी मत कीजिए, लाइक दबाइए, हम आगे बढ़ते हैं। चलिए देखते हैं इसके पीछे के रीजंस क्या है। सबसे बड़ा रीजन क्या है इसके Tata Power को मैं मल्टीबैगर क्यों कह रहा हूं, नो ब्रेनर स्टॉक क्यों कह रहा हूं, ये समझ लेते हैं। गाइस आपने ब्लैक रॉक का तो नाम सुना ही होगा। ब्लैक रॉक एक वर्ल्ड का लार्जेस्ट एसेट मैनेजर है। उनके सीईओ हैं मिस्टर लैरी फिंक। उन्होंने Tata Power में 500 से 750 मिलियन यूएस डॉलर निवेश करने का मन बनाया है। उन्होंने Tata Power की जो सब्सिडरी है which is Tata Power रिन्यूएबल एनर्जी लिमिटेड TPREL उसकी जो वैल्यूएशन है उन्होंने पाँच बिलियन के आसपास आंकी है। उन्होंने कहा है कि इसकी वैल्यूएशन पैंतीस हजार करोड़ के आसपास में। गाइस, ब्लैक रॉक बहुत ही फेमस है रिन्यूएबल एनर्जी के प्रोडक्ट्स में पैसा लगाने के लिए, ऐसी कंपनीज को चूज करते रहते हैं जो ग्रीन एनर्जी से जुड़ी हुई हैं, जो आने वाला फ्यूचर है। दोस्तों, पॉल्यूशन जिस कदर बढ़ रहा है, फ्यूल प्राइसेस जिस तरह गेन कर रहे हैं और पूरा वर्ल्ड जिस तरह ग्रीन एनर्जी की तरफ जा रहा है, व्हीकल्स ग्रीन हो रहे हैं, मतलब व्हीकल्स ग्रीन होने का मतलब है सब इलेक्ट्रिक होने की तैयारी हो रही है। कोल प्रोडक्ट से, थर्मल से हम हट रहे हैं, ग्रीन एनर्जी की तरफ हम ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है गाइस नहीं होगा, होगा। जो जब जब लोगों को लगता है ये नहीं हो सकता, वही होता है और वहीं से पैसे की शुरुआत होती है, वहीं से पैसा बनता है। तो BlackRock chairman CEO Larry Fink is closing on an investment of almost 500 to 750 million US dollar, which is around 3750 से 5000 करोड़ के आसपास में tata Power की TPREL सब्सिडरी में वो लगाना चाहते हैं। इसी रेस में कनाडा का पेंशन फंड ने भी बोली लगाई थी, बट उसकी बोली को, उसकी जो बिडिंग थी उसको ब्लैक रॉक ने आउटबीट किया है और आउट परफॉर्म किया है। इसलिए शायद ये पूरा माना जा रहा है, कंफर्म न्यूज नहीं है, बट ये माना जा रहा है कि BlackRock is very very close to closing this deal. दोस्तों ये देखते हैं कि tata Power की क्या लेटेस्ट ऐसी अनाउंसमेंट है जो हमें फिर से इस स्टॉक के ऊपर भरोसा दिलाने में मदद करती है। Tata Power wants to increase the renewable energy business to 60% by 2025। जी हाँ, 2025 तक 60%। अभी कितना है? अभी इट इज 31%। 2025 तक वो उसको 60% लेके जाना चाहते हैं, 2030 तक उसको 80%। आप सोच सकते हैं अभी जो बिजनेस 31% है, 31 से 60 मतलब डबल, वहां से 80% मतलब ह्यूज, मतलब ऑलमोस्ट मेजर जो बिजनेस चंक रहने वाला है वो रिन्यूएबल से आने वाला है। चलिए इसको और डिटेल में समझते हैं। If renewable business is increase from 31 to 60% तो फर्क क्या पड़ने वाला है? वैल्यूएशन जो अभी 5 बिलियन यूएस डॉलर्स की है वो 10 यूएस बिलियन डॉलर के आसपास पहुंच जाएगी और उसके ऊपर जो उनको टॉप अप वैल्यूएशंस मिलने वाले, टॉप अप इन्वेस्टमेंट्स मिलने वाली है जो 2 टू 5 टाइम्स हो सकती हैं, जो increase that valuation to 20 to 50 billion US dollars. और अगर ये बढ़ के 31% से 80% हो जाता है आने वाले टाइम में, 10 साल के अंदर में, 2030 तक की अगर बातें कर रहे हैं, अगले 9 साल के अंदर में, 2021 खत्म हो गया गाइस, अगले 9 साल के अंदर अंदर में अगर वो 31% से 80% हो जाता है तो 5 यूएस बिलियन डॉलर से बढ़ के वो 13 टू 15 बिलियन यूएस डॉलर के आसपास तो वैल्यूएशन हो जाएंगी। और जो टॉप अप इन्वेस्टमेंट्स उसको मिलने वाली है, जो टॉप अप वैल्यूएशन उसको मिलने वाली है, they will come close to around thirty dollar to 75 US billion dollars. एक चीज याद रखिए दोस्तों कि पूरा संसार ग्रीन होने की कोशिश कर रहा है, world is going green and institutional investors are focusing too much on ESG companies. जितनी भी रिन्यूएबल ग्रीन एनर्जी कंपनीज हैं उनकी स्कोप आगे फ्यूचर में ग्रो करने का बहुत ही ज्यादा है, चाहे उनकी वैल्यूएशंस जितनी मर्जी महंगी हो, वैल्यूएशंस और महंगी होती चली जाएंगी, इन्वेस्टर्स आते चले जाएंगे, कंपनी का साइज बिग होता चला जाएगा और कंपनी मल्टी बैगर में कन्वर्ट हो ही जाएगी। ये तो था Tata Power का इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का प्लान। अगर हम उसके डिस्ट्रीब्यूशन प्लान की तरफ जाने की कोशिश करें जिसकी वैल्यूएशन और भी एक्स्ट्रा है और भी इसमें सोने पे सुहागा का काम करती है, वो है पावर डिस्ट्रीब्यूशन। पावर डिस्ट्रीब्यूशन में क्या चीज़ है? Tata Power का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क प्लान कहाँ से आता है? अभी हाल फिलहाल उनके 1000 ईवी चार्जिंग स्टेशन हैं, दस हज़ार होम ईवी चार्जिंग स्टेशन हैं, एक लाख ईवी स्टेशन करने का उनका प्लान है, चार्जिंग स्टेशन करने का प्लान है 2025 तक का। हिंदुस्तान पेट्रोलियम के साथ टाइप उन्होंने किया है, टीवीएस मोटर्स के साथ उन्होंने स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप किया है, लैंड रोवर और जगुआर के साथ उन्होंने टाटा मोटर्स के साथ पार्टनरशिप की है। तो बेसिकली ये ईवी पार्टनर बन रहा है सभी के साथ, मेजर प्लेयर टाटा मोटर बन के आ रहा है। इस ऐसी स्थिति में अगर आपको लगता है कि Tata Power एक छोटी कंपनी है तो आप गलती कर रहे हैं। मेरे हिसाब से जब एनालिसिस करने बैठेंगे तो दिग्गज कंपनी की तरह इसको समझिएगा और सोचिएगा कि आने वाले दस साल में क्या से क्या हो सकती है। क्या आपको नहीं लगता कि going green is the necessity of future? दोस्तों अगर आपको लगता है कि हम भी ग्रीन होना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताएं। अगर आपको लगता है कि green energy is the future of the country and for the globe, please जाके कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिए, आपके कमेंट्स को पर्सनली पढ़ूंगा। और अगर आपको लगता है कि मेरा एनालिसिस गलत है उसको भी मैं वेलकम करूंगा, उसको सही करने की कोशिश करूंगा। इसमें कोई चेंजेस अगर आप बताना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, मैं उनको सीरियसली लूंगा और अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। Last but not the least, thank you so much for watching this video. And guys, Tata Power की की तरह ही अगर आपको और भी वीडियो चाहिए तो please do not forget to like this video, क्योंकि मैंने आपको बताया था यूट्यूब का algorithm, yes how it works, वो देखता है कि कितने वीडियो के ऊपर लाइक्स हैं, जितनी ज़्यादा लाइक्स होती हैं वीडियो को वायरल किया जाता है और इन्फॉर्मेशन पे सबका अधिकार। तो प्लीज़ अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन को हिट कीजिए ताकि we can meet again. Thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद।